दोस्तों, ध्यान से देख लीजिए, इस पौधे को, यह पौधा ब्रहमदंडी का पौधा है, जिसे शास्त्रों में सिध्यों को देने वाला और रोग-मुक्त अर्थात निरोगी काया देने वाला कहा गया है, वैसे हम लोग अपने काम को सिध्ध करने के लिए अलग-अलग होते हैं, और आज मैं फिर से एक बहुत ही सुन्दर सी वनस्पती के बारे में लेकर के आया हूँ, कि अगर आप इस उपाय को करके सिध्धी करके अगर इसका उपाय कर लेते तो यकीन मानिये आपका हर काम पूरा होगा, वैसे तंत्र शास्त्र में आज मैं जिस पौधे के टोटके बताए गए, लेकिन उन में से मैं कुछ खास उपाय मैं लेकर के आया हूँ, उपायों को करने से आपके जीवन में जो चल रही परेशानी है, जो धन संबंधित समस्या है, घर में अनेक प्रकार के दिक्कत होते हैं, ग्रह दोश लगे, उन सारे के सारे दिक्कतों क भी देखा जाए तो कई सारे फायदे हैं, तो मैं आज के इस वीडियो में दोनों प्रकार के ज्यान आपको कवर करूँगा, सबसे पहले मैं शास्त्र के अनुसार बाते करूँगा, उसके बाद से आयुरवेदिक दृष्टी से यह कैसे काम करता है, उन सब चीजों को भी जाने, मतलब यह पेर पौधे की जो जानकारी होती है, ना बहुत ही जरूरी होती है, पेर पौधे के बारे में, जिसे भी अर्थात जड़ी बूटी के बारे में, जिसे भी ज्यान होता है, उसे कहीं पर भटकने की जरूरत नहीं होती, घर पर बैठे ही सब कुछ कर लेता ह सब कुछ प्राप्ट कर लेता है, ना तो उसे कोई बीमारी छुपाती है, ना तो उसे धन दौलत की किसी चीज की कभी कोई कमी रहती है, सही तरीके से बस उस उपाई को जानने की जरूरत है, क्योंकि पेर पौधे में हमें भी पता होता है कि देवी देवताओं का अंच होता और पेर पौधों का पूजा करने से, उपाय करने से तथा उनको अपने साथ में होने वाली बीमारियों का इलाज करने में हर तरीके से फाइदे मंद होता है। कि दोनों जहां पर दवा और दुआ दोनों काम करता है या कैसी भी बीमारी हो हर प्रकार की बीमारी ठीक होती है तो बस आज आप वीडियो के अंत तक बने रहिए गाम। एक बहुत सुन्दर सा वनस्पती के बारे में लेकर के आया हूँ जो आपको स्क्रीन पर दिख रही है इस पौधे को शायद आप अपने घर के अगल गल नाले के पास नहर के पास तालाब के किनारे रोड पर कही ना कहीं देखा ही होगा देखिए कैसे कैसे इसके पत्तियों में कांटे लगे होते हैं लेकिन इसका जो फूल होता है ना बहुत ही सुन्दर सा गोल्डन कलर का होत इसका जो है ना यह जो पौधा आपको दिखाई दे रहा शायद आप इसका नाम जानते होंगे लेकिन मैं तो इसे ब्रह्मा दंडी के नाम से जानता हूँ वैसे ही आप इसे कहीं पर ढूंडेंगे तो ब्रह्मा दंडी या कुछ लोग इसे सत्यानाशी के नाम से जानते है और यह एक American पौधा है और दिखने से ऐसा लगता है है कि यह जंगल वाला पहाडी वाला नदियों में पाता हो, पाया जाता होगा नदियों के किनारे, लेकिन ऐसा कहीं कुछ नहीं है, यह हर जगह पर पाया जाता है, गाव में हो, चाहे देहात में हो, चाहे शहर में हो, फूल के भी, पत्ते के भी, बीज के भी, जड़ के भी, हर तरीके से यह बहुत ही चमतकारी काम करता है यदि आप जो है इसका सही तरीके से उपाई जो है किसी भी दिन कर ले अगर आप इसका उपाई किसी खास दिन करना चाहे जैसे मान के चलिए दिवाली हो गया, अमावस्या हो गया, पूर्निमा हो गया, क्या बोलते हैं, कुछ ग्रह नक्षत्र वाले कुछ ऐसे खास दिन होते हैं, उस दिन भी यदि आप इसका उपाय करते हैं, तो यह उपाय जो है कारगर होता है, तो बस यह छोटा सा उपाय, बस अपना कुछ कीमती समय निकाल करके आप किसी भी दिन शाम के समय जो है, आप इस उपाय को कर लीजिएगा, यकीन मानिए, आपके जो जन्मों जन्मों से चल रही समस्या है, यूँ ही खत्म हो जाएगी, माता लक्ष्मी की कृपा लग जाती है, तो कैसे करना ध्यान से, ठीक है, सबसे पहले आप को अगर पूर्निमा को करना है, अमावस्या को करना है, दिवाली के दिन करना है, कोई खास दिन अगर करना है, जैसे ग्रहन लगा हो, उस दिन करना तो भी आप कर सकते हैं, कोई इसमें बात नहीं है, सबसे पहले एक दिन पहले इसको निमंतरन दे के, मतलब अगर अमावस् अगर किसी प्रकार की कोई गंध हो तो क्योंकि गंगाजल चितने से क्या हो जाता है कोई भी चीज पवित्र मानी जाती है और पूरा का पूरा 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 जो है उखार करके लाना है ठीक है और पूरा का पूरा पौधा जब उखार के लाते हैं तो गंगा जल से पहले पवित्र कर लेना उसके बाद से क्या करना पंचामृत से भी इसको क्या करना है सनान कराना है पंचामृत से सनान कराने के बाद शाम के समय में आप ध्यान से सुन क्या उपाय करना है? सबसे पहले आपको एक लाल कपड़ा लेना है. लाल कपड़ा में इसके जर को ठीक है. इसके जर को क्या करना है? रख करके बांध देना है. ठीक है. एक पोटली बना लेना है. इसको क्या करना है? माता के चर्णों में समर्पित कर देना है. रख देना है. वहाँ पर आपको माता लक्षमी के 20 मंत्र को बोलना है 108 बार ओम महालक्षमी नमः इस मंत्र को 108 बार बोलेंगे तो उसमें जो पोटली है उसमें माता लक्षमी की देवी शक्ती चली आती है और इस तरीके से वह जो जड़ है ना अब उसमें सिध्धियां प्राप्थ हो जाती है और इसको क्या करना है आपको बस इस जड़ को उठा करके जहां पर आपका रसोई हो जहां पर आपका तिजोरी हो भंडार हो उस जगह पर मतलब किसी शुद स्थान पर ही ले जाकर के रख देना है ठीक है ऐसे जगह पर रखन स्याओं से आपको मुक्ती मिल जाएगी तिजोरी में रखेंगे तो तिजोरी में धन बरना शुरू हो जाएगा किचन में रखते हैं तो किचन में माता अनपूर्णा का वास होगा माता लक्ष्मी का वास होगा जहां पर भी रखेंगे आप वहां पर जो क्या होता है व्रि जैसे इसे देखने से ही पता चलता है, कि जंगल जाडी वाला पौधा है, क्योंकि इसमें कांटे लगे होते हैं, तो यह भोले बाबा को बड़ा ही प्रसंद करेगा, क्योंकि भोले बाबा वैसे ही पौधे को, जैसे बेल वाला हो गया, बेल कांटेदार होता है, धतुरा हो यह भी, तो यह भी कांटेदार जो कि जो इसके फूल होते हैं, देखो कितना सुनरा होता है, तो बस उस कांटों के बीच में यह एक फूल जो है, बिलकुल गुलाब वाला जैसा होता है, क्योंकि गुलाब भी कांटों के बीच में ही फूलता है, और यह भी फूल जो हमारा दिख रहा सत्यानाशी का कांठों के बीच में ही फूलता है, इस अगर फूल को पीला कलर का फूल को अगर बहुत ही सावधानी से तोड़ करके अगर भोले बाबा के शिवलिंग पर चड़ा देते हैं, भगवान शिव को चड़ा देते हैं, तो भोले बाबा अती प्रसंद हो उपाय करने पर अगर इस उपाय को अगर पुश्प को ले जाकर के भगवान शिव के मंदिर में चड़ा देते हैं, तो आपके जीवन में कैसी भी समस्याएं चल रही कोट कचरी का चकर चल रहा है, खास तरीके से किसी से लड़ाई जगड़ा हो, कोई दुश्मन हो, कोई शत्रू हो, तो बस यूँ ही यह सारे के सारे चीजें खत्म हो जाएंगे, कोट कचरी में आपको विजय की प्राप्ती होगी, इसके साथ साथ में आप एक और उपाय कर सकते हैं, जो इसका जड़ होता है, लाल कपड़े में रख करके अपने हाथ से आपको इस काम को करना है लाल कपड़े में रख कर सबसे पहले अपने घर के पूजा मंदिर में कुछ समय के लिए रख देना है, और जब आप किसी काम को करने के लिए जाते हैं, मतलब कोई भी काम आप करते थे, हमेशा जो उस काम में कोई ना कोई रुकावट हो जाती थी, काम पूरा ही नहीं होत था, कोट कछरी का चक्कर है, आपको उसमें जो विजय प्राप्ति चाहिए, आप वाली ही हो, तो आप जो इस उपाय को कर लीजिएगा, कहीं भी कोई भी काम करने जाते हैं, वह काम 100% सफल होता है, तो करना कैसे? आपको लाल कपड़े में इसके जड़ को लेकर के कुछ सम को करने के लिए निकल जाए, 100 नहीं, 105% की गारंटी के साथ कह सकते हैं, कि वह काम आपका हो, करके ही रहेगा, चाहे कोट कछरी में आप क्यों गलत क्यों ना हो, क्योंकि पक्ष आपके फैसला आपके पक्ष में ही होगा, इतना ही चमतकारी उपाय होता है, तो चलिए अब ह अयुरवेडिक कुछ उपाय हैं, उसको हम लोग समझ लेते हैं, क्योंकि इसका आयुरवेडिक उपाय भी समझना जरूरी है, इसमें दैवी शक्तियां तो हैं, दैवी शक्तियां के साथ साथ इसका कुछ अपना जो गुण होता है, उस गुण के कारण, कुछ औश्धी यह अनेक प्रकार की बीमारियों में क्या करता है, ठीक काम करता है, वैसे कोई भी जड़ी बूटी होती है, उसमें एक नहीं अनेक प्रकार के रोगों को खत्म करने की का जो तरीका होता है, खत्म करने का पावर होता है, लेकिन हम लोग जानते नहीं है और, जानकारी के अभा ध्यान से समझिए, पहला नंबर का जो देखा जाए, यदि आपके जोडों में दर्द बना रहता है, हड्डियों में ठीक है, और कहीं कहीं पर सूजन लग गया है, चोट हो गया, ए, तो वहां पर आपको मतलब चोट संबंधी कोई भी समस्या हो जो बाहर के ख्षेत्र में स् कोई भी हो चोट लगा हुआ हो, तो आप क्या करना है, कि इसका जो बीज होता है, ना इसके बीज का एक तेल आता है, ठीक है, यदि इसके तेल को मार्केट में बोलेंगे सत्यानाशी का तेल तो बड़ी आसानी से मिल जाता है, आप ओन-लाइन भी मंगा सकते हैं, तो सत्या नाशी का पौधा को जूस निकाल करके थोड़ा सा गर्म करके, यदि आप इसे वहां पर मालिश करते हैं, तो भी वह काम करता ही करता है, लेकिन इसका तेल जो बहुत ही जबरदस्त काम करता है, ठीक है, अब क्या करना है, यदि सांस रोग संबंधी कोई समस्या हो, मतलब दमा हो, अस्थमा हो, इस प्रकार की अगर समस्या हो तो आपको इसको क्या करना है, इसका जो जड़ होता है, इसके जड़ को सुखा लीजिए, ठीक है, और पाउडर फॉर्म में बना लीजिए, ठीक है, इसके जड़ को सुखा करके पीस करके ग्राइंडर में पाउडर बन रहा है, तो बस एक सब्ताह लगातार लेंगे, सांस संबंधी समस्या यूं ही खत्म हो जाएगी, ठीक है, तीसरा नंबर का जो उपाए, इसका बहुत ही जबरदस्त उपाए, जो पिलिया रोग में काम करता है, ठीक है, तो पिलिया रोग में कैसे काम करता है, गिलोई का रस और इसका जड़ ठीक है, गिलोए का रस में क्या करना है, इसके जड़ के पाउडर को आपको क्या करना है, थोड़ा सा मिला करके आपको बस सुबह के समय में पी लेना है, ठीक है, बस मुश्किल से आप 3-4 दिन ही बस सुबह अगर शाम पी लेते तो 3-4 दिन जाते आपकी पी पिलिया रोग जो यूही खत्म हो जाएगा, ना समझे, अगर पाउडर नहीं मिला तो गिलोए और इसका जड़ या इसके पत, तो को पीस करके इसका रस निकाल लीजिए और रस निकाल करके क्या करिए, आप इसको पी जाएए, कैसा भी पिलिया होगा, तुरंत ततकाल जो है एक से दो टाइम, अभी दो टाइम ही पिएंगे, उसमें राहत मिलना शुरू हो जाएगा, कभी कभी तो कुछ लोगों की ऐसी समस्याएं हो जाती है, कि मूत्र विसरजन करने में, मतलब मूत्र करने में ना बहुत सारे दिक्कत होते हैं, तो मूत्र संबंधी अगर कोई सम समस्या हो, जलन होती हो, मूत्र करने में दिक्कत होती हो, मूत्र सही से नहीं निकलता, तो ऐसी अगर परेशानी हो तो मूत्र विकार में यह बहुत ही जबरदस्त काम करता है, ठीक है, क्या करना है? इसके जड़का पाउडर? ठीक है, मारकेट में मिलता है, पतंजली का ले लीजिए, चाहे किसी का भी लीजिए तो आप जो इसके पाउडर लीजिए और 20 ग्राम इसके पाउडर को ठीक है, 20 ग्राम पाउडर को पानी में मिला करके या पानी के साथ आप जो क्या करिये, सुब अगर आपके घर के आसपास मिलता है, अगर उसका आप पाउडर बना के रखें तो बड़ी अच्छी बात है, फ्री में हो जाएगा, वैसे यह जो सत्यानाशी का पौधा जो तवचा, संबंधी रोग होता है, कुछ रोग होता है, कुछ अनेक प्रकार के कुछ एक्स्टरनल यदि शरीर पर दाग दबे तो वहां पर भी इसका पेस्ट लगाने से क्या की वहां पर राहत मिलती है, ठीक है, बहुत ही जबरदस्त और खास तरीके से अगर आपको दाद खाद खुझली भी होता है, अगर इसका तेल जो इसका बीज होता है, इसके बीज का जो निकाल कर या इसका बीज का तेल अगर आप पा जाते हैं, तो उसको अगर इस्तमाल करते हैं, दांत खाद खुजली कैसी भी हो पुरानी वह यूही ठीक हो जाती है, तो आज के इस वीडियो में यह जो सत्यानाशी जिसे ब्रह्मा डंडी के नाम से भी जाना जाता है, इसके बारे में म पोश्धी गुन उसमें होते हैं, साथ ही साथ उसमें जो क्या होते हैं, कि दैविक गुन भी होते हैं, तो दवा और दुआ दोनों काम करते हैं, जब दवा और दुआ जहां दोनों काम करते हैं, वहां पर आदमी कैसे निराश रह सकता है, उसके जीवन में कोई समस्या नही आ सकती, बस हम लोगों को क्या होता है कि जो जड़ी बूटी होते हैं, पेर, पौधे होते हैं, ना तंत्र शास्त्र के अनुसार आयुर्वेदिक ज्यान होना बहुत ही जरूरी होता है, तो आज के इस वीडियो में मैंने जिस वन्सपती के बारे में बताया, क्या आप इसे ज जानते थे इस पौधे को आपके यहां किस नाम से जानते हैं, हमें कमेंट में जरूर बताना ओम नमा शिवाए हर हर महादेव